Naturalised का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Naturalised का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो एडजेक्टिव के रूप में उसे हम Naturalised कह सकते हैं जिसे नेचुरलाइज किया गया हो। इसके अलावा Naturalised जो है वो नेचुरलाइज का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि नेचुरलाइज की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Naturalised. और नेचुरलाइज का अर्थ होता है नागरिक बनाना, प्राकृतिक बनाना, सम्मिलित करना, अपना बनाना, जाति या देश के अधिकार देना, घुला मिला लेना, देशीयकरण करना, नागरिकता प्राप्त या प्रदान करना, अनुकूल जीवन प्रदान करना या पदार्थ विद्या सिखाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि यह भारत के अन्य भागों में भी सम्मिलित हो गया है तो आप कहेंगे it has also become naturalised in other parts of India. It has also become naturalised in other parts of India. या अगर आप ये कहना चाहें कि पौधा घास में अच्छी तरह से प्राकृतिक होता है या घुल मिल जाता है तो आप कहेंगे the plant naturalises well in grass.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।